नमस्कार दोस्तों, आपका अपना चैनल Akash ETP में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज हमारी स्टोरी का टाइटल है the sensible rabbit. Sensible यानी समझदार, rabbit यानी खरगोश, समझदार खरगोश। चलो स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। Elephant have the habit of roaming in families throughout the forest and search of food and water. Habit यानी आदत, रोमिंग मीन्स घूमना, फैमिलीज परिवार, थ्रू आउट यानी लगातार, फॉरेस्ट यानी जंगल, सर्च यानी तलाश करना, फूड यानी फूड यानी भोजन, वाटर यानी पानी। हाथियों अपने लिए भोजन व पानी की तलाश में अपने परिवार के साथ पूरे जंगल में घूमने की आदत थी। They cover large area in a single day. Single day यानी एक दिन, एरिया लार्ज यानी बड़ा, एरिया मीन्स क्षेत्र, वह कवर मीन्स यानी कि पूरे में घूमना, वह एक दिन में बड़े क्षेत्र में घूम लेते थे या कवर कर लेते थे। When they roam they usually tread upon many small animals land and kill them. Roam means यानी घूमना, इधर उधर घूमना, यूजुअली यानी आमतौर पर, ट्रेडिंग मीन्स चलना, अपॉन यानी ऊपर, मैनी स्मॉल यानी छोट, मैनी कई छोटे एनिमल्स जानवर, किल मीन्स मारना। जब वे घूमते तो आमतौर पर कई छोटे जान, जानवरों के ऊपर वह चलते जिससे वह मर जाते। So when the smaller animals hear the trumpeting of the elephants run for their lives. Smaller यानी छोटे, एनिमल्स यानी जानवर, हेयर मीन्स सुनना, ट्रम्पेटिंग यानी हाथियों की आवाज़, रन मीन्स दौड़ना, लिव यानी जान। जब वह हाथियों की आवाज़ सुनते तो वह अपनी जान बचाने के लिए वहां से दौड़ पड़ते, क्योंकि उन्हें डर लगता था कि हम हाथियों के नीचे आके मर जाएंगे, तो इसलिए वह जान बचाने के लिए भाग जाते। मैनी ए टाइम, कई बार, rabbits get crushed under the heavy feet of the elephants and lose their life and those of their loved ones. Many time यानी कई बार, हैवी यानी और rabbit यानी खरगोश, क्रश मीन्स कुचलना, अंडर मीन्स नीचे, हैवी यानी भारी, फिट यानी पाँव, लॉस मीन्स खोना। और वह कई बार हाथियों के भारी पाँव के नीचे कुचले जाते, जिससे वह अपनी और अपने पर, परिजनों की जान गंवानी पड़, पड़ती।
Even though the rabbit try hard they could not outrun the elephants. Outrun means आगे बढ़ना, ट्राई मीन्स यानी प्रयास करना, हार्ड यानी मुश्किल। और यद्यपि वह प्रयास भी करते हाथियों से आगे भागने की, परंतु वह आगे नहीं निकल पाते। But the elephant did not seem to even notice the death of the rabbits. Seem means यानी प्रतीत होने या एहसास होना, नोटिस मीन्स यानी चेतावनी। लेकिन हाथियों को खरगोश के मरने का एहसास भी नहीं होता था। The bereaved rabbits gather together. Bereaved यानी शोक या वंचित, गैदर्ड यानी इकट्ठा या मृत्यु, ठीक है, टुगेदर यानी साथ। इसका अर्थ होता है कि इकट्ठा भी होता है या मृत्यु। जब कोई rabbit यानी खरगोश मर जाता तो उन एक साथ वह इकट्ठा होते। इस पूरे सेंटेंस का अर्थ है कि शोक संतवंत खरगोश एक साथ एकत्रित हुए। They were filled with sorrow, और वह दुख, दुख से भरे थे। फिल्ड यानी भरना, सोरो मीन्स दुख, और वह दुख से भरे हुए थे। They look at one another, और वह एक दूसरे को देख रहे थे। लुक मीन्स देखना। Not knowing what do to, उन्हें नहीं पता था कि क्या करें। There was one smart rabbits in herd, in the herd. Herd यानी झुंड, rabbit यानी खरगोश, स्मार्ट यानी समझदार। उस झुंड में एक खरगोश समझदार था। He open up, open means he open का मतलब वह खुलकर कहा, if we do not think of a way to divert the elephants we are sure to do one day or the others. Think means सोचना, वे, वे मीन्स रास्ता, ड्राइवेट यानी हटाना या उनका ध्यान भटकाना, किनका, हाथियों का। श्योर यानी निश्चित ही, ड्राइव मीन्स मरना, वन यानी एक, डे, डे, डे मीन्स यानी दिन। हे दोस्तों, यदि हम हाथियों का ध्यान नहीं भटकाएँगे तो हमारा एक ना दिन एक दिन मरना निश्चित है। कौन कह रहा है ये? स्मार्ट यानी बुद्धिमान खरगोश। What shall we do, हम क्या करें? Asked the other rabbits in a single voice. दूसरे खरगोश ने एक आवाज में कहा, पूछा। Let me talk with the elephant chief and see what could be done, replied the smart rabbits.
चीफ यानी जो मुख्य होता है ना उसे चीफ बोलते हैं, या सरदार को, या सरदार को चीफ बोलते हैं, ठीक। रिप्लाई यानी जवाब देना। और बुद्धिमान खरगोश ने कहा कि मुझे हाथी, हाथियों के मुख-, मुखिया से बात करने के लिए जाने दो, फिर देखते हैं क्या होगा। He met the elephant chief and said, meet mean मिलना, और वह हाथियों के सरदार से मिला। हो माइटी चीफ, माइटी मीन्स मतलब होता है ताकतवर, चीफ यानी मुखिया, हे ताकतवर सरदार, the pond near which we live belong to the moon deity. Deity का मतलब होता है देवता, मून यानी चंद्रमा, लिव बिलोंग यानी रहना, पाउंड मीन्स तालाब, नियर, नियर यानी पास में। हे ताकतवर सरदार, हे ताकतवर सरदार, हम जिस तालाब के पास रहते हैं वह एक चंद्र देव, चंद्र, चंद्र देवता का तालाब है। She weeps every night after you leave. Weeps यानी रोना, ली यानी छोड़ना, एवरी यानी हरदम। जब आप वहाँ से चले जाते हैं तो वह हर रात रोती है। She is very upset and sad thinking, thinking of the living lost due to your deed. Deed means होता है कर्म या काम, थिंक मीन्स सोचना, अपसेट यानी परेशान, सैड मीन्स उदास। और वह यह सोचकर हमेशा परेशान उदास रहते हैं कि आपके हैं कर्मों के कारण कितने लोगों की जान चली गई। The elephant chief replied, is is it so, can you prove it? क्या ऐसा हो सकता है, क्या आप मुझे साबित कर सकते हैं? प्रूव, प्रूव मीन्स यानी साबित करना। अब साबित करके दिखाएगा, देखो। The rabbit took the elephant chief to the nearby pond and saw the reflection of the moon. Near, nearby यानी पास में, पाउंड यानी तालाब, रिफ्लेक्शन यानी प्रतिबिंब या परछाई, मून यानी चंद्रमा। और खरगोश हाथी को पा-, खरगोश हाथी को तालाब के पास ले गया और उसे चंद्रमा की परछाई दिखाई। The reflection was shimmering due to mild breeze. Mild यानी हिलना, ब्रीज यानी हवा, वह हवा के कारण थोड़ा हिल रहा था। The elephant took it for the moon sorrow, और वह हाथी ने देखा कि चंद्रमा दुखी है। He promise to the rabbits और वह खरगोश से वादा किया। Hereafter hereafter we shall not cross this way हम इस रास्ते से, हम इस रास्ते से कभी भी नहीं गुजरेंगे। लिव इन हैप्पी खुशी, खुश रहो। That was that was the last time the elephant were seen seen the that area और हाथी को उस एरिया में आखिरी बार देखा गया था। The rabbits lived in peace and safety ever after. Peace यानी शांति, सेफ्टी यानी रक्षा। खरगोश हमेशा के लिए वहाँ शांति और वे सुरक्षा से रहने लगे। कैसी लगी स्टोरी? अगर थोड़ी भी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। आपका दिन शुभ हो। Thank you.